दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का YouTube channel pharma MCQ hub पे। दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों से जो है क्षमा चाहूँगा क्योंकि कल हमारी वीडियो नहीं आ पाई और अपडेट बहुत अच्छी थी और कल धनतेरस भी थी, तो जो है आप लोगों को बधाइयाँ वगैरह नहीं मिल पाई धनतेरस की मेरी ओर से, pharma MCQ hub channel की ओर से। तो <clears throat> जो है अभी के लिए मैं बोल देता हूँ कि आप लोगों को धनतेरस, भाई दूज, दीपावली आप लोगों के लिए गोवर्धन पूजा की बहुत बहुत बधाइयाँ और शुभकामनाएँ। तो यहाँ पर क्या अपडेट थी सारा सब कुछ हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करेंगे। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग अब तक चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि सिर्फ अंदर की अगर बात आपको जाननी है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो सभी देते हैं, लेकिन अगर अंदर की बात जाननी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये बात जो मेरे साथ स्टूडेंट जुड़े हैं, जब से जब से होम्योपैथ फार्मासिस्ट भर्ती का विज्ञापन भी नहीं आया था तब से उन लोगों से ये चीज़ आप लोग खुद से कंफर्म कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि जो है UPSSSC के क्या अपडेट आ रही है। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोगों को पता है, पता ही है कि मैं आप लोगों को सबसे पहले इन ऑफिशियल जानकारी देता हूं, मतलब जो नोटिस में नहीं होती है लेकिन वो आप लोगों की ऑफिशियल जानकारी ही होती है। तो अभी मैं आप लोगों को जो बताने जा रहा हूं वो ध्यान से सुन लीजिएगा कि <clears throat> UPSSSC आप लोगों का एग्ज़ाम जनवरी और फरवरी में भी जारी रखेगा, ठीक है। क्या जनवरी और फरवरी जो अभी तक यहाँ पर सुनने में आ रहा था कि जो है कुंभ की वजह से परीक्षाएं नहीं होंगी, सॉरी फ्रेंड महाकुंभ, कुंभ तो हम नहीं बोलेंगे इसे क्योंकि ये 25 साल में शायद आता है, महाकुंभ की वजह से या 20 साल में आता है, मुझे ऑफिशियल जानकारी नहीं है। अगर किसी भी आ, हमारे कैंडिडेट या स्टूडेंट को ये बात थोड़ी अच्छी ना लगे उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूँ कि महाकुंभ की वजह से आप लोगों की परीक्षाएँ नहीं रुकेंगी और आप लोग ये मान के चलिए फ्रेंड अब जो है आप लोगों की परीक्षाओं में बहुत ज़्यादा डिले नहीं होगा, ठीक है, <clears throat> डिले नहीं होगा। इसमें फ्रेंड आप लोगों की परीक्षाएं नवंबर में आप लोगों की टाइपिंग वाली और दिसंबर में मेंस की परीक्षाएं 2022 वाली होंगी। आप लोगों की 2022 पेट की मेंस की परीक्षाएं होंगी जिसमें काफ़ी पोस्टों की परीक्षाएं होनी बाकी है और उसके तुरंत बाद आप लोगों का पेट 2023 से एग्जाम आप लोगों का चालू हो जाएगा। अच्छा, क्या पेट 2024 के एग्ज़ाम जो कि अप्रैल 2025 में होना है उसके बाद ही पेट 2023 की परीक्षाएं होंगी? नहीं, आप लोगों की पेट 2023 की परीक्षाएं होती रहेंगी, ठीक है। और जो है साथ ही साथ आप लोगों का पेट 2024 का जो नोटिफिकेशन है वो आ जाएगा और आप लोगों का एग्ज़ाम भी अप्रैल मई में पेट 2025 का एग्ज़ाम आप लोगों का हो जाएगा। तो जो कैंडिडेट जो है पेट के बारे में जान रहे थे उनको भी जानकारी मिल गई और विशेष रूप से हमारे होम्योपैथ फार्मासिस्ट वाले भाई लोग जो आप लोगों का एग्ज़ाम है वो मैं आप लोगों को बता दूं कि बहुत ज़्यादा डिले अब नहीं होगा। जो लोग कह रहे थे नवंबर दिसंबर 2025 तक जाएगा, तो एक आइडिया आप खुद से लगा सकते हैं, आयोग थोड़ा एक्शन में आया है, ठीक है। जब अभी ये जो 25 अक्टूबर को विशाल धरना हुआ था उसका भी असर हुआ है, जिससे कल एक रिजल्ट जारी किया गया है 2016 का, कंबाइंड टेक्निकल 2016 का रिजल्ट जारी किया है। ये आप लोग देख सकते हैं ना, आठ साल बाद रिजल्ट आया है, चौ सोलह चार बीस और चार चौबीस, आठ साल बाद एक रिजल्ट जारी हुआ है, ठीक है। तो आयोग जो है थोड़ा इस टाइम जो है सतर्कता बरत रहा है और थोड़ा सा जो है तेज़ी से काम कर रहा है। मैं इसे पूरा तो नहीं कहूँगा, लेकिन थोड़ा सा तेज़ी से काम कर रहा आयोग, ठीक है। तो आप लोग जो है अब बहुत अच्छे से लग जाइए, ठीक है। एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम कब नहीं होगा, तो pharma MCQ hub चैनल पे छोड़ दीजिए। सबसे पहले आप लोगों को जो है ऑफिशियल नोटिस में नहीं होता है वो भी अपडेट सबसे पहले आप लोगों को चैनल के माध्यम से मिल जाती है, उसके बाद भी आप लोगों को ऑफिशियल नोटिस प्राप्त होता है, राइट। तो ये चीज़ आप लोग जो है अच्छे से ध्यान रखिए कि आप लोगों का एग्ज़ाम अब बहुत ज़्यादा डिले यहाँ पर नहीं होने वाला है। आ, जो है एग्ज़ाम आप लोगों का डिले इतना नहीं होगा कि उनने आपने जो कैंडिडेट हमें कुछ मैसेज करके बोल रहे थे और कमेंट करके कि सर एग्ज़ाम नवंबर दिसंबर में होगा, तो ऐसा नहीं है। नवंबर दिसंबर मतलब ये 25 वाला बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, वो कैंडिडेट 25 बता रहे थे नवंबर दिसंबर। देखिए इतना ज़्यादा डिले एग्जाम होने के यहाँ पे कोई चांसेस नहीं है, क्योंकि जो दो महीने आप लोगों के खाली रहने वाले थे जनवरी और फरवरी, ठीक है, क्या जनवरी और फरवरी जो यहाँ पर बोला गया था कि कुंभ की वजह से, महाकुंभ की वजह से परीक्षाएँ नहीं होंगी, तो वहाँ पर आयोग की तरफ से एक अंदर से ये जो जो समाचार मिला है, जो जो है यहाँ पर न्यूज़ मिली है कि कुंभ जारी, कुंभ कुंभ चलते हुए भी हम अपनी परीक्षाएं जो है जारी रखेंगे, हमारी परीक्षाएं लगातार चलेंगी, हमें मतलब उसमें कोई जो है इफ़ेक्ट नहीं आएगा। तो ये बहुत अच्छी खबर है, दो मंथ आप लोगों को आ, मिल जाएंगे, मतलब जो भी कैंडिडेट है वैसे दो मंथ आप लोगों के लिए बेकार ही रहते, बेकार क्या तैयारी के लिए रहते, लेकिन यहाँ पर दो मंथ आयोग की तरफ से कोई परीक्षाएँ नहीं कराई जा पाती जनवरी और फरवरी में। तो यहाँ पर अब आप लोगों के लिए ये चीज़ अच्छी मिल गई है क्या। तो आज की वीडियो हमारी किस टॉपिक पे थी कि आप लोगों का होम्योपैथ का एग्जाम कब तक होगा, तो वो आप लोग खुद से आइडिया लगा सकते हैं कि होम्योपैथ का एग्जाम अब आप लोगों का बहुत जल्द होगा, ठीक है। कोई इतना ज़्यादा डिले यहाँ पर होने की जो है कोई गुंजाइश अब रह नहीं गई है, ठीक है फ्रेंड। तो <clears throat> जो है बाकी किसी भी तरीके का आप लोगों का डाउट है कमेंट कीजिए, मैं पूरे रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। आज की वीडियो हमारी यहीं तक रहेगी और किसी भी टाइप का कोई भी कमेंट आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। Thanks for watching pharma MCQ hub.